नवस्कार आपके साथ मैं हूँ अर्पितारे और आप देख रहे हैं सारा देश सौख खबरे तो चलिए शुवाद करते इसके संसले की उट्राखन के जंगलों में लगी आग अब लोगों के लिए आफ़त की आग बनती जा रही है वहाँ अब तक आग से साथ लोगों की मौत हो चुकी है जबकि चौदा लोग जुलस कर अस्पतालों में जिंदगी और मौत की भी जूल रहे है सुबे के खरीब उनने सो हेक्टर लाखी को आग नी चपेट में ले रखा है इसाथ के चलते अब तक करोणों रुपे की वन संपता जलकर खाक हो गई जिबकि हजारों वन जीव भी इसाथ की फेट चड़ गए उदर क्रिमंत्री राशना सिंग ने कहा है किस मसले पर उन्होंने राजिपाल के के पॉल से बात की है राश्राद के मताबिक के इंदर अपनी ओर से उत्राखन की हर समब मदद कर रहा है तरकार ने आग बुझाने के लिए दो MI-17 हेलिकॉप्र तनाद करने का फैसला किया इस बीच, NDRF, SDRF और थल सेनक के जवान आग बुझाने के लगातार कोशिश कर रहे है रुग प्रियाग में तो इतने हालात बिगड़ चुके हैं कि आग पर काबू पानी के लिए सेना को बुलाना पड़ा हालात गंबी रोने के बाद अलमोडा, पॉड़ी, गोचर, सहित कई लाकों पर SDRF और NDRF की टुकड़ियों को तैनाद किया गया तेरा पहारी जिलों में हाईलर जारी किया गया है, वही खरीब 4,501 कर्मचारी आग बुझाने में जिटे हुएं, खरीब 5 गंटे की जद्धो जहेद के बाद आग पर काबू पाये जा सका लुद्याना के बहादूर रोट पर इस सिर्थ कपड़े की फैक्टरी में आग लगने से हरकम मजगई आग इतनी भ्यानक थी कि उसे बुझाने के लिए 12 अंकल की ज़रत पड़ी लेकिन जब तक फाइर ब्रिगेट की मौक गारियां मौके पर पहुची आग ने सब कुछ जलाकर खाक कर दिया तहला कि इस हासन किसी क्या था हथ होने की ख़बर ने तुझरात के वापी में कबार गोदाम में भीशर आग लगने से हरकम मजग गया कबार में जोलन शील पडार्तों के होने की वज़े से आग के ने विक्राल रूप ले लिया कालपुर के फनीचो गोदाम में भयानक आग लग गया इतनी भयानक थी कि फायर ब्रिगेट की छे गाड़ियों को आग बुझाने में काफी मुशकत कनी पड़ी आग कैसे लगी इसका पता नहीं चल पाया हर्याना के करनाल में एक कपड़े के शोरूम में भीशर आग लग गया आग लगने विज़े से शोरूम में लाखों का समाज जलकर खाक मौके पर पहुची दमकल विभाग की तीन गाड़ियों नाग पर काबू पाया देशबर में अप्रेल महीने में गर्मी और लूस से तीन सौ से ज्यादा लोगों की मौत हो गई सबसे ज्यादा तैलंगारा में 137 और इश्याम 110 और आंधि प्रदेश में 45 लोगों की मौत रितिक कंगना इमेल विवात को लेकर शनिवार को पुलिस की साइबर सेल कंगना के घर पहुचे ज़ुरान साइबर सेल ने कंगना और उनकी बेहन रंगोली के बयान दर्च किये पुलिस उत्रों के मताबिक कंगना ने रितिक रोशन के सभी आरोपों से इंकार किया है वहीं कंगना के वकील ने कहा है कि उनके पास मामले के पूरे सबूर भी है दोरान पुलिस ने कंगना से उनके अकाउंट से डिलीट हुए इमेल के बारे में पूछताच की आईवियन सेवन को मिले एक्सक्यूज जानकारी के मताबिक पूछताच के दौरान कंगना ने शरक जता है कि रितिक और उनकी टीम ने उनका मेल हैक किया और उनके इमेल डिलीट किये हैं, पूछताज के दौरान कंगना ने पुलिस को बताया कि उन्होंने रितिक से कहा था कि इमेल डिलीट होने के मामले में दोनों को साजी श्रकायत करनी चाही, लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया पुलिस ने कंग्रा से कई सवाल किये, पुलिस ने पूछा कि आपको रतिक रोशन की आईडी कहां से मिली और किस ने थी बिपाशा बासू और अपने ता करन सिंग रोवर शनिवार को शादी के बंधन में बंद गये शादी मंगाली स्टाइल में हुई दोरान कई फिल्मी सितार नों शुकत की शादी मुंबाई के एक फाइव स्टार हुचल में हुई शादी में बॉलिवूट के सभी बड़े सितारों के लावा बिपाशा के पूर्फ्रे में जिनो मौरिया बिशामिल हुए इस मौखे पर विपाशा निर्जैनर रौकी एसकी सुनहरे और लाल रंकी लहंगा साड़ी पैनी थी इस गड़ के अंबेकापुर में इन दिनों हातियों का आतंग चरम पर है यूपी के संतकवीर नगर में एक गाउ में जंगल से भटक कर आए एक तिंद्वे ने जम कर टांड़ ओफ किया तिंद्वे ने एक बिजर्ग को जखमी कर दिया तिंद्वे के आने की खबर सुनकर पोलिस और वन्विभाग की टी मोखे पर पहुँची लेकिन उसके पकड़ा नहीं जा सका अपुर में सरेयाम सड़क पर 15 फिट का अजगर देखकर लोगों में हरकाप मच गया सड़क पर खोलेयाम अजगर को घूमता देख लोगों में अफ्रात प्रिमाच गई अजगर घंटों बड़े आराम से सरक पर घूमता रहा लेकिन वन्विभाग की अधिकारियों ने कोई सुद नहीं ली लोगों कारों फेकिन वन्विभाग की तरफ से इसे पकड़ने की कोई कोई कोशिश नहीं की गई असाम के मुखे मंतरी तरुन गोगोई को पेट में दर्द की शुकायत के बाशनिवार देर शाम अस्पर्दाल में भरती कराएगिया उन्हें कोहाथी के मेडिकल कॉलिज में भरती कराएगिया प्रधान मंतरी नरींदर मोदी आज अपने संसदी एक शेतर वरांसी पहुच रहे हैं जोरान वो अंतराश्ट्रिय मजदूर दिवस के मौके पर एक हजार रिक्षा चालकों कोई रिक्षा और काशी के असी घार पर निशादों को ई-बोर्ड बाटेंगे इसे पहले प्रधान मंतरी यूपी के ही बल्या जाएंगे जहां वो हर घरीब को रसोई तक गैस सिलेंडर पहुचानी के मदवा कांकशी प्रधान मंतरी उज्ञला योशना का शुभारंब करेंगे प्रधान मंत्री के वलिया दोरे के सिलसले में बुलाई प्रेस कॉंफरेंस में बिजेपी सांसद हरी नाराय राजभर ने रधिकारियों के लिए जम कर अपशब्दों कर स्वाल किया अगस्ता वेस्टलाड मामले मिश्रनिवार को पूर उप वॉपधन प्रमुक्स जेयस गजराल से पूछताः कीगई कांगर्स ने पूछा कि 2015 के डिफरेंस एक्स्पो में आरोपी कंपनी को एंट्रि क्यों दे गई उधर आम आदमी पाथी ने आरोप लगाया कि बीजेपी और कॉंग्रिस टे मामले में अपने हाथ काले किये हैं। कोशिश की जारी साथ उन्होंने कहा कि जवाल को सोन्या को गिरफतार करने जैसी बातें नहीं करनी चाहिए। इस वाठे पर आम लोगों के साथ सीम अमताबैनर जी, बुद्देव और सौरम का हुगली समेट कई हस्तियों ने भी अपना वोल टाला है। पाच्वे चरण के कुछ जगहों पचिट पुठ हिंसक जड़पे भी देखने को मिली अब छटे और आखरी चरण का चुनाव पांच मई को होना है वह उनिस मई को चुनाव के नतीज़े आएंगे पाच्वे चरण के मतदान के दौरान टीमसी और सीपी आएंग कारकरता अपसमे भिड़ गए आरंबाग और हुगली में टीमसी और सीपी आएंग कारकरता की भी छड़प हुई इस छड़प में एक सीपी आएंग कारकरता खायल हो गया बंगाल में पाच्यो चरण की वोटिंग से कुछ घंटे पहले मम्ता के मंत्री फिरहाद हाकिम ने पाकिस्तानी अखबार दडॉन से बाच्चीत में 24 परकनाज जिली के विदान सबक श्रेत्र कॉर्डन रिच को मिनी पाकिस्तान बता डाला उन्होंने डॉन को की रिपोर्टर से गाजन रिच इलाके में राली के दौरान कहा कि आप हमारे साथ आईए हम आपको कॉलकर्टा के मिनी पाकिस्तान में ले चलते अलाकि विवाद होने के बाद सफाई मनोंने पियम मोदी का उधारर देती हुए का कि वो चार बार पाकिस्तान जा सकते हैं तो किसी जगए को मिनी पाकिस्तान कही जाने पर क्या फरक पड़ता है राश्पती प्रणाओ मुखर जी पाफुआ न्यू गिनी के बाद दोरे के अगले प्रणाओ पर न्यूजिलेंड पहुच गए है से पहले राश्पती के सम्मान में पारम प्रेक कारिकरम कायजन किया गया अंधर प्रिदेश के आईएस अफसर और डिप्टी ट्रांस्पोर्ट कमिशनर के पत पर तैनाथ ए मोहन के घर छापे में खरीब आट सो करूर की समपती जब्ट की गई कपाड़ा, बेलारी, मेज़र, नौलार और प्रकाश्रम और हैदराबाद के कुछ ठिकानों पर जपे मारी की पेटरल डीजल की कीमतों में जाफा हो गया है पेटरल एक रुपए चाहए पीसे जब्की डीजल बो रुपए चरान भी पैसे महंगा हो गया दली में पेटरल अब 62 रुपए 59 पैसे अफ्च沒事 पैसे महार हो गया जबकी हाथसे में कुछ लोग हाल भी हो यह घहालों नायर और जेजी अस्पताल में भड़ती कराएगा उदा महराश्च सरकार ने इस हाथ से के जाज के आदेश दे दिये है तो फहीं विपक्ष ने आरोप लगाए कि लापरवाही की वज़े से यहाथ सा हुआ रस्दानी दिली में आसे डीजल टैक्सियों पर ब्रेक लग जाएगा सुप्रीम कोट ने डीजल के टैक्सियों को से एंजी में बदलने के लिए और वक्त देने से इंकार कर दिया अदालत ने एक मई से दिली में डीजल टैक्सियों बैन करने का आदेश दिया है जिसके बाद आदालत ने डीजल टेक्स को से एंजी में बदलने के लिए और महलत देने के अपील की गई थी लेकिन आदालत ने इंकार कर गया उससे और जिविन का दूसरा फेस शरनिवार को खत्म हो गया अब इसको लेकर दिली सरका आचार मही को धनेवास हमहरो आयजित करेगी और जिविन के दोरान लिभग 10,000 चालान कटेगे दिली में यूथ कॉंग्रेस ने और जिविन के विरोध में केजरवाल के घर के बाहर प्रदर्शन के जोरान कॉंग्रेस ने आरोब लगाया कि केजरवाल सिर्फ अपना चेहरा चंप का रहे तुके से जूज रहे महराश में धलरले से पानी की सरकारी बरबादी पर आयजित के खबर का बड़क्स असर हुआ है वेस्ट बसों की धुलाई के खबर दिखाए जाने के बाद बेमसी ने कहा है कि वो पानी बचाने के पूरी कोशिश करेंगे बतादे मुंबई में 4,000 बसों को रोज होने के लिए तक्रीबन 7,000,000 लीटर पानी का अस्तमाल के रहा थे जिसमें से 6,000 लीटर पानी पीने के काबिल होता है मुंबई में 52 रूटों पर वेस्ट की बसों को नहीं चलाने के फैसले को लेकर दिखाए गई आई बिन 7 के खबर का सथ हुआ शिफसेना ध्यक्षो दफ्ठाक्रे ने कहा कि वो इन बसों को बन नहीं होने देंगे मद्यपर्देश हाई कोड ने सरकारी विभागों में करमचारियों की प्रवोशन में आरक्षन को खत्म कर दिया है हाई कोड के फैसले पर प्रिसुक्रिया देते हुए किंदर सरकार की गोल्ड और मॉनेटाइजेशन स्कीम के तहर तरुपति ट्रस्ट अपना पूरा साधे साथ टरंसों जमा करने के लिए तयार हो गया हाला कि इसके लिए उसने कुछ और बदलाव की मांग की एहमदाबाद में राहत फते अली खान के कारक्रम इस्थल के सामने शिफसेना ने विदोत दर्शन के आईज दोरान कारक्रम का जिरोत कर है शिफसेनिकों को पुलिस ने हिरासित में भी ले लिया बिल्डर ही नहीं सिल्ली सरकार भी सपनों के घर के साथ खेल रही है गारी कमाई का पैसा सरकार को देने के बावजू जुगी में रहने वालों को अपना मकान अब तक नसीर नहीं हुआ 20,000 फ्लेट सालों से खंधहर में तब दीर हो रहे हैं लेकिन पहले श्रीला सरकार और आपके जिवाल सरकार चुनावी वाइदों को पूरा नहीं कर पाई दोनों ही जरकारों का वोट बैंक पाने जाने वाले जुगी जोपड़ियों में रहने वाले अब अपने वोट का हिसाब माँग रहे हैं यूपी के जहासी में कर्ज से परिशान एक किसान के खुदकुशी का मामला सामना है बता जारा के बीचियों की शादी के लिए किसान ने काफी कर्ज ले रखा था गर्श के लिए साहुकार उस पर पैसा देने का दबाव बना रहा था जिसे परिशान होकर किसान ने ट्रेंज से कट कर जान देगी पठान कोट में एक चात्र ने सेलफी लेने के चकर में अपने पिता की बंदूख से गोली मार ली दरसल चात्र अपने पिता की लाइसेंसी बंदूख के साथ सेलफी लेना चाहता है वो अपनी बहन के साथ बंदूक लेकर सेलफी ले रहा था तबी ट्रिगर पर उगली गई और दब गई जिसके बाद चाथ को फॉर्ण अस्पिताल में भरती कराया गया जहां सो उसे लुद्याना रेफर कर दिया गया है बेडिल कॉलेज में दाखिल के लिए आज देश भर में परिक्षा का आईजन किया जा रहा है गुरुग्राम में एक बाइक दुर्घटना में सौधी आरप के डिप्लोमेट के मौध हो गई यहाथसा उस वक्त हुआ जब रतिस साल के सल्मान गुरुग्राम से सुरच को नचा रहे थे कांसर सल्मार जेवी अपने चार साथियों के साथ अपने स्पोर्ट्स बाइक पर रेसिंग कर रहे थे तिसी दौरान रफ्तार ज्यादा होने पर सल्मान की बाइक फिसल कर साड़ा किनारे ग्रिल से टक राके दली के गीता कॉलोनी में एक श्रक्स ने महिला को गोली मार्दीस के बाद खुद भी सुसाइट कर लिया फिलहाल लड़की के हाल गम्रे बताई जा रही है पुलिस के अनुसार मामला एक तरफा प्रेम प्रसंग का है दिली के इंद्रपुरी में एक महिला ने सुसाइट कर लिया महिला के माई के पक्ष का आरोप है कि उससे दहीज के लिए प्रतारित किया जा रहा था पलिस महिला के पती से पूछताच कर रही दिली पुलिस ने अपने ही एक SHO को ग्रफतार किया प्रताप यादों के तीन साल तक दुश्कर्म किया और फिर विरोध करने पर थाने बुला कर अपनी पत्नी मा और भतीजी के साथ मिलकर पीडिता को बुरी तरह से पीटा आमला बढ़ता देख दारोगा चुटपी लेकर अपने परिवार के साथ फरार हो गया और पीडि छात्रा को अपने भतीजे के साथ जबरन वहाँ से बाहर भेज़ दिया बिहार के बगहां में देशी और विदेशी शराब बंध होने के बाद घरेलो शराब कर रिमार करते हुए तीन लोगों को पुलिस ने गिरफ़तार किया गिरफ़तार लोगों में एक ठाना का चौकिदार दिशामिल कानपूर में एक पती ने जबरर अपनी पतनी को अपने सेट के साथ संबद बनाने के मजबूर किया पहले इससे चार शरादिया कर चुके इस श्रक्स के बारे में जब उसकी पतनी को पता चला तो उसके खलाब पुलिस में शुकायत तरज कराने गिए दिली से सटे इंद्रापूरम में जूलरी के एक शोरू में 40 लाख रुपए की जूलरी का लूट के मामला सामने आया दो मोटर साइकल पर आये पांच हतियार बंद बदमाश्रों ने इस वारदात को अंजाम दिया यूपी के कानपूर में चोरू ने लगभख 14 लाख की चोरी की वारदात को अंजाम दे राला परिवार वाले शादी समारों में भाग लेने के लिए घर से बाहर गए हुए थे हर्यारा के हिसार में फाइरिंग से एक दूलहा बुरी तरह से घाल हो गया तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरफ फाइरिंग होते ही दूलहा गिर्दने लगता है मौके पर पहुचे पिलिस ने दूलहा दूलह के प्रता का बायार दर्च कर जाज चुलु करती सतिसगर के दंतेवारा में नक्सलियों ने एक शक्स के हत्याकरदी कटना इस्तल पर नक्सलिय पर्चे भी छोड़की गए जिसमें मुरतक को पुलिस का मुखविर बताया बिहार के बेगुसराय में एक बरात के दौरान हर्श फाइरिंग हुई इस दौरान एक बच्ची समय दो लोग हाल हो गए रियाना के सोनीपत में चोरों ने मुख्यमन्फ्रीक के OSD भूपे इस्षवर दयाल के घर को ही अपना निशाना बनाया अनुषका शर्मा का आज 28 जन्म दिन है और आज इस मौखे पर सुल्तान का टीजर रिलीज किया जाएगा सुल्तान का इपहला ऐसा टीजर होगा जिसमा अनुषका शर्मा दिखाई देंगी साल अनुषका शर्मा अपने बैनर तली तीन फिल्में बनाएंगी इनमें से एक फिल्म के लिए अनुषका ने सैफ अली खान को बतौर लीड एक्टर चुना है अजय देगन के अगली फिल्म बाश्चाहों में लीड रोल के लिए अशरा राय को अप्रोच किया कि अशरा को फिल्म के स्क्रिप्ट की भी पसंद आ गए लेकिन उन्होंने हा नहीं कहा दी सारुखान के अगली फिल्म में रनबीर कपूर गेस्ट एप्रियंस में दिखाई देंगे खास बात ये है कि ये फिल्म इंतियाज अले की निर्टेशन में बनाई जा रही है बांगलदेश के तांगेल जिले में शनिवार दोपहर एक हिंदू टेलर की चाकों से गोत कर हत्या कर दी गई आरोप है कि उसने 2012 के प्रॉफित मुहमद के खिलाफ अपमान जनक टिपणी की थी हमलावरों ने इसका ही बतला लिया आईस आईस के लिकिन हैकर ने एक लिस जारी की है जिसमें उसने न्यू यॉक में रहने वाले 3600 लोगों को अपने हिट लिस में दिखाया FBI ने खुद शेहर के लोगों के जानगा दी मेक्सिको में समंदर की सेर पर गए सलानियों की वोट में अचानक डॉल्फिन आ गई जिसके बाद जो खास घबरा गए हाला कि दो लोगों ने हिम्मद करके फिर से डॉल्फिन को समंदर में डाल दिया अपनान डेविड वॉर्णर की एक और धमाकिदार पारी से संराइसे हिदराबाद ने आसी भी को 15 रन सहरा के टॉप फोर में चपनी जगए बना लिए वॉर्णर ने 50 गिन दो पर 9 चौको और 5 चौको की मदद से 20 रन बनाए चनवार को खेले गए आईपेल के पहले मैच में मिजबान दिली के के कियार को 27 रनों से हरा दिया इस जीत के साथ दिली अंक तालिका में दूसरे स्थान पर पहुच गई आईपेल में आज दो मैच खेले जाएंगे पहला मुकाबला राजकोर्ट में शाम चार बज़े गुचरात और सिंक्स 11 के बीच होगा तो वही दूसरा मैच रात आज बज़े से पूने में पूने और मुंबाई इंडियन्स के बीच होगा प्रोफेशनल मुकेबाजी में विजेंदर सिंग ने लगातार पास्वी बार नौकाउट का खिताब जीत कर संसनी खेला आती ताना नेवाल को बेडमिटन इश्यो चेंबर्शिप के सेमी फाइनल में चीन की यॉंग वॉंग से हार का सामना करना पड़ा इसी किसाद चेंबर्शिप में भारती चनौती खत्म होगे